नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच होने वाले पहले ओडीआई मैच के बारे में, जो कि कल शाम पांच बजे खेला जाएगा। मैच आज नहीं है, मैच कल शाम पांच बजे है। हालांकि दोस्तों कोई और अच्छा मैच नहीं था तो हमने सोचा कि इसी मैच का वीडियो थोड़ा जल्दी अपलोड कर दिया जाए। अब दोस्तों इंग्लैंड की जो टीम है उसमें आपको सारे जो प्लेयर्स हैं वो नए नजर आने वाले हैं, मतलब जो पुराने प्लेयर्स हैं वो रेस्ट कर रहे हैं। जितने भी प्लेयर्स आपको कल खेलते हुए नजर आएंगे उन्होंने या तो एक या दो ओडीआई खेला है या फिर आपको डेब्यू करते हुए मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो को देख लेना कि कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो बढ़िया खेल सकते हैं, जिनका लिस्ट ए का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, जिन पर आप फोकस कर सकते हैं, टी ट्वेंटी में कौन अच्छा करता है उनके बारे में बात कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों अधिकतर प्लेयर जो है वो टी ट्वेंटी वाले ही हैं। और वही आयरलैंड की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो बेहतर कर चुके हैं पहले इंग्लैंड के सामने और कर सकते हैं, उस पर हम डिस्कशन कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों Fantasy Talent HuB चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब नजदीक है वर्ल्ड कप 2023 और वर्ल्ड कप 2023 में क्या कमाल करना है हमें ये आपको जल्द ही पता चल जाएगा। तो इसीलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पे प्रेस कर देना। और दोस्तों जो हमारी फाइनल टीम है, जो फाइनल अपडेट्स है, वो मैं आपको Telegram पर टॉस के टाइम पे प्रोवाइड कर देता हूं। तो अगर आप लोग Telegram पे नहीं हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक मिलता है उस पर क्लिक करके आप लोग हमारे साथ में Telegram पे जुड़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा हेडिंगले लीड्स में। इस मैदान के ऊपर टोटल मैचेस खेले गए हैं तिरतालीस, जिनमें से सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 26 मैचेस को विन किया है। मतलब यहां पे जो टीम सेकंड बैटिंग करेगी उसको ज्यादा बेनिफिट होने वाला है, जो टीम सेकंड बैटिंग करेगी उसको ज्यादा बेनिफिट आपको देखने मिलेगा। लेकिन एक जो चीज है कि जो आयरलैंड की टीम है वो वैसे भी दोस्तों अगर कंपेयर करें इंग्लैंड से तो बहुत कमजोर टीम है। तो अगर आयरलैंड सेकंड बैटिंग करती है तो क्या वो भी भारी पड़ेगी? दोस्तों वो भारी पड़े ना पड़े, लेकिन एक अच्छी टक्कर देते हुए नजर आ जाएगी। वैसे भी दोस्तों इंग्लैंड के प्लेयर्स नए हैं तो मैच आपको लगभग बराबर का ही देखने मिलने वाला है। अब यहां पर देखें, नॉर्मली इस मैदान के ऊपर जो स्कोर बनता है वो कुछ इस तरह का रहता है, दो सौ के अंदर रुक जाता है। यही रीजन है कि सेकंड बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन कर लेती है। पहले बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, अर्ली स्विंग आपको देखने मिल जाते हैं और जैसे ही सेकंड इनिंग आती है तो वहां पर बैटिंग करना थोड़ा आसान हो जाता है। अब हम बात करें अगर इस मैदान पर खेले गए कुछ रिसेंट मैचेस के बारे में, तो आखिरी मैच में श्रीलंका ने दो सौ चौंसठ किया था इंडिया ने मात्र तीन विकेट गंवाकर इस मैच को विन किया। यहाँ पे वेस्ट इंडीज ने 311 किया, अफगानिस्तान जैसी टीम ने भी 288 बना लिया था। फिर इसके नीचे अगर हम यहाँ पर आते हैं तो अफगानिस्तान ने 227 किया, पाकिस्तान ने इसे चेस किया, श्रीलंका ने 232 किया, इंग्लैंड चेस नहीं कर पाई थी। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो अभी तो हमें सिमिलर मतलब एक ऐसा रिकॉर्ड देखने मिल रहा है कि भाई बराबर का रेशियो चल रहा है। लेकिन अगर हम बात करें इस मैदान पर स्कोर करने वाले प्लेयर्स की, तो यहाँ पर नंबर चार है, यहाँ पर नंबर पांच के प्लेयर ने स्कोर किया, यहाँ पर नंबर चार के प्लेयर ने स्कोर किया और यहाँ पे नंबर तीन ने। ओपनर्स की तरफ से हमें रिकॉर्ड नहीं मिला है पहली पारी में, पिछले चार मैचेस की हम बात कर रहे हैं। और ऐसा क्यों है? क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि अर्ली स्विंग हमें देखने मिलता है। स्टार्टिंग में जब स्विंग हो रहा है तो इसके चलते क्या हो रहा है कि आपको पावर प्ले में स्टार्टिंग के दस ओवर में विकेट्स देखने मिल रहे हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो विकेट गए, यहाँ पर एक विकेट गया, यहाँ पे दो गए और यहाँ पर भी हमने दो विकेट देखे। इसी वजह से जो मिडिल ऑर्डर के जो बल्लेबाज हैं उन्होंने ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया है, क्योंकि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ा है बैटिंग करना थोड़ा सा आसान हुआ है। अब रही बात सेकंड इनिंग की, तो यहाँ पे आपको ओपनर मिलता है केएल राहुल, यहाँ पे नंबर तीन का प्लेयर बाबर आजम, यहाँ पे जरूर बेन स्टोक्स थे और यहाँ पे आपको नंबर तीन इकराम अली खेल ने 86 का स्कोर करके दिया। तो सेकंड इनिंग में बहुत हद तक ऐसा चल रहा है कि जो टॉप ऑर्डर है वो आपको स्कोर करके दे जाता है। तो ये जो चीजें हैं, जब आप अपना पैटर्न तैयार कर रहे हैं तो इस चीज का ध्यान रखना, खास तौर से टॉस के बाद में। अब यहां से अगर हम देखें कि भाई फास्ट बॉलर्स का डोमिनेशन ज्यादा है या फिर स्पिनर्स का, तो fast bowlers आठ विकेट, फास्ट बॉलर्स ग्यारह विकेट, यहां पर ग्यारह विकेट, यहां पर चौदह विकेट। अफगानिस्तान जैसी बेस्ट स्पिनर्स वाली टीम ने भी सिर्फ दो ही विकेट निकाले। यहाँ पे राशिद खान, मुजीबुर रहमान, नबी जैसे प्लेयर खेल रहे हैं। यहाँ पे आपको मिलते हैं दो विकेट। यहाँ पर आप देखेंगे अफगानिस्तान को तो एक भी विकेट नहीं मिल पाया स्पिनर को, सारे विकेट फास्ट बॉलर्स को ही मिले। और यहाँ पे इंडिया के भी स्पिनर्स ने सिर्फ दो ही विकेट निकाले थे। तो ऑलमोस्ट स्पिनर्स का रोल कम है, फास्ट बॉलर्स का रोल ज्यादा है। तो ये जो चीजें हैं ग्राउंड से रिलेटेड आपको ध्यान में रखनी है जब आप पैटर्न तैयार कर रहे हैं। दोस्तों अगर मेरी बात आपको समझ आती है कि भाई मैं क्या बता रहा हूं, जिससे आप एक अच्छी टीम तैयार कर पाते हैं, तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर कर देना। अब यहां पर देखते हैं, लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई थी 2020 में, इंग्लैंड के प्लेयर तो दोस्तों इनको मत देखना क्योंकि ये प्लेयर नहीं खेल रहे हैं। ये हमें देखना है कि भाई इन खिलाड़ियों ने, आयरलैंड के प्लेयर ने कैसा किया था इंग्लैंड के सामने, जिसमें पॉल स्टर्लिंग का एक शतक है, जीती थी ये मैच आयरलैंड। एंडी बेलबरिन ने शतक लगाया, क्रैग यंग के खाते में तीन विकेट थे, जॉश लिटिल और कर्टिस कैंपर ने दो विकेट निकाले।
फिर यहाँ पे कर्टिस कैंपर ने अड़सठ किया, जॉश लिटिल के तीन विकेट थे और कर्टिस कैंपर ने दो विकेट भी निकाल कर दिए थे। हालांकि दोस्तों इनमें से एक भी प्लेयर आपको कल के मैच में खेलता हुआ नजर नहीं आएगा इंग्लैंड की साइड से, इसलिए उन प्लेयर्स पे मैं नजर नहीं डाल रहा हूं। अब जो इंग्लैंड की प्रोबेबल Playing 11 आपको देखने मिलती है वो है Zak Crawley, Phil Salt, Joe Root. दोस्तों हैरी ब्रूक थे नंबर तीन पे, लेकिन अब वो नहीं है तो उनके स्थान पे जो रूट खेलेंगे। फिर है सैम हैन और बेन डकेट, Will Jack और बाकी ये सारे नए गेंदबाज जिनको आपने द हंड्रेड में खेलते हुए देखा होगा। आयरलैंड की तरफ से ज्यादा कोई बड़ा चेंजेस नहीं मिलेगा, वही उनकी फिक्स टीम है जो अधिकतर टूर्नामेंट्स में खेलते हुए आपको नजर आती है, जिसमें Paul Stirling, Delaney, Balbirnie, Lorcan Tucker, Harry Tector, Curtis Campher, Dockrell, Balbirnie और सॉरी मैकब्रीन, एडायर, लिटिल और क्रैग यंग रहेंगे। अब यहां से चलते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की रिकॉर्ड्स के बारे में। सबसे पहले वेन्यू रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे। तो वेन्यू रिकॉर्ड दोस्तों अभी सारे प्लेयर्स नए हैं तो किसी ने भी इस मैदान पर कोई मैच नहीं खेला है। अब पहला नाम देखना दोस्तों, क्योंकि आपका जरूरी है ये जानना कि कौन सा प्लेयर क्या कर सकता है। तो पहला है player Zak Crawley. Zak Crawley ने तीन ओडीआई मैच खेले हैं जिसमें स्कोर किया है 97 का और एक पचास का स्कोर किया है। जैक क्राउले को आपने टेस्ट मैच खेलते हुए देखा होगा इंग्लैंड के लिए। और यहाँ अगर हम बात करते हैं, इन्होंने लिस्ट ए क्रिकेट में, लिस्ट ए में 25 पारी में 36 के एवरेज को मेंटेन करते हुए 840 रन किए हैं, जिसमें पांच बार 50 और सिर्फ एक शतक शामिल है। तो लिस्ट ए क्रिकेट का जो इनका रिकॉर्ड है बहुत कोई अच्छा नहीं है। इसके बाद दोस्तों नंबर दो पर जो नाम आता है वो है Phil Salt. Phil Salt 12 ODI matches खेल चुके हैं जिसमें 38 का एवरेज है और दो बार 50 से ऊपर का स्कोर और एक शतक लगा चुके हैं। वैसे भी ये आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे और विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास ये एक अच्छी चॉइस है। लॉर्कन टकर बढ़िया है लेकिन उनका बैटिंग डाउन थोड़ा ज्यादा नीचे आता है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने इनका बैटिंग एवरेज रहता है तेरह का। क्रैग यंग और मार्क अडायर जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं, परेशान कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर तीन पर आपको मिलते हैं जो रूट। जो रूट के बारे में मुझे बताने की आवश्यकता होनी नहीं चाहिए, लेकिन अगर हम पिछले कुछ मैचेस की बात करें, मतलब पिछले दो से तीन साल की, यहां मैं आपको लिख देता हूं 2021 से 2023 की मैं बात कर रहा हूं, तो ये रिकॉर्ड इनका बहुत गंदा नजर आएगा। इसमें भी जो पिछले चार से पांच मैचेस निकले हैं रिसेंटली, जो साउथ अफ्रीका के सामने खेले थे वो और भी ज्यादा गंदे थे। तो यहां आप देखेंगे तीन पचास है और आयरलैंड के सामने तीन पारी में चौसठ का एवरेज है, एक पचास किया है। तो रिसेंट रिकॉर्ड तो इनका अच्छा नहीं है, लेकिन अभी जो सामने टीम है वो आयरलैंड है, इस वजह से आप इन्हें कैप्टन बना सकते हैं। और कमजोरी की बात करें तो लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी, ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी और लेग ब्रेक गेंदबाजी इनको ज्यादा परेशान करती है। और जॉश लिटिल और जो जॉर्ज डॉकरेल हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं अपनी टीम के लिए। इसके बाद नंबर चार पर आपको मिलते हैं सैम हैन। सैम हैन को आपने अधिकतर मैचेस में बड़े स्कोर करते हुए देखा होगा, प्लेयर बहुत अच्छा है ये। और अभी दोस्तों पहला मैच है तो बहुत कम लोग इन पे नजर रखें, तो आप इन्हें ग्रैंड लीग के अंदर अपना कैप्टन जरूर ट्राई करना है आपको सैम हैन को, क्योंकि इनका पहला ODI Match है, सिलेक्शन परसेंटेज भी कम है और फिर कैप्टन वाइस कैप्टनसी का परसेंटेज भी बहुत कम है। और इनका अगर आप रिकॉर्ड देखें, सोलह पारी अट्ठावन का एवरेज है लिस्ट ए में, लिस्ट ए क्रिकेट में डेब्यू करेंगे ये, और इन्होंने सोलह पचास और दस शतक लगाए हैं, मतलब बड़े स्कोर ये ज्यादा लगाते हैं। तो इसीलिए अगर पहले मैच में ना भी चलें तो जितने भी मैचेस आयरलैंड के साथ में खेलने वाली है उस हर एक मैच के अंदर आपको इस व्यक्ति को कप्तान जरूर बनाना है, खास तौर से ग्रैंड लीग की हम बात कर रहे हैं। इसके बाद नंबर पांच पर आपको मिलते हैं बेन डकेट, जिन्होंने छह ODI मैचेस खेले हुए हैं, एक सौ छियालीस का स्कोर किया है, बैटिंग एवरेज इनका चौबीस का है, दो बार पचास से ऊपर का स्कोर ये कर चुके हैं। ऑर्थोडॉक्स के सामने थोड़ी दिक्कत है, फास्ट बॉलिंग के सामने भी समस्या और मीडियम के सामने भी दिक्कत है। तो Craig Young, Dockrell, Curtis Campher और मार्क एडायर आपको मिल जाते हैं। फिर इसके बाद नाम आता है Will Jack का। अब Will Jack जो है टी ट्वेंटी के बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अब टी ट्वेंटी में ये करने आते हैं ओपन, यहां पर इनका जो बैटिंग डाउन होगा वो रहेगा लगभग पांचवें या छठवें नंबर पे। तो अभी जब मैं टीम तैयार कर रहा था तो काफी सारे लोगों ने इनको वाइस कैप्टन और कैप्टन किया हुआ है, किस हिसाब से कि ओपन करते हैं उस हिसाब से। हाल फिलहाल में ओपन करने के चांसेस कम है, तो नंबर अगर इनका पांच रहता है तो फिर आप एज अ प्लेयर रख लेना। ओडीआई में दो पारी में सत्ताईस रन है और लिस्ट ए क्रिकेट की अगर हम बात करते हैं तो चौबीस पारी में तेईस का एवरेज है, दो पचास और एक शतक है और साथ में पार्ट टाइम गेंदबाजी आपको करते हुए नजर आ जाएंगे। पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगला नाम है रेयान अहमद का, लेग ब्रेक गेंदबाजी है। अब चूंकि इस मैदान पर स्पिन उतनी ज्यादा है नहीं तो चांसेस कम ही है कि विकेट ज्यादा मिले। कुल मिलाकर बस इतना हो सकता है कि बल्लेबाज अपनी तरफ से अगर कोई गलती करता है तो वो एक अलग बात है। आठ पारी में छह विकेट इनके खाते में दर्ज है लिस्ट ए क्रिकेट में अंदर, मतलब ये भी अपना पहला वनडे मैच खेलने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों क्रेग ओवरटन है, सात पारी पांच विकेट इनके खाते में दर्ज है और पांच पारी में अड़सठ रन ये ओडीआई क्रिकेट में पहले बना चुके हैं। इसके बाद दोस्तों नाम है ब्रेडन कर्स का। ब्रेडन कर्स ने दस पारी में तेरह विकेट निकाले हैं। ये थोड़े भारी पड़ सकते हैं आयरलैंड की तरफ। अगर आप किसी गेंदबाज को, किसी बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हैं तो ये ब्रेडन कर्स एक अच्छी चॉइस है, जो कि एक अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं। अगर आप हाईएस्ट की बात करोगे तो एक पंजा ये पहले मार चुके हैं।
इसके बाद अगला जो नाम है दोस्तों यहाँ पे है ल्यूक वुड का, पांच पारी पांच विकेट, ये लिस्ट ए क्रिकेट का रिकॉर्ड है और ओडीआई में एक में जीरो इनके खाते में दर्ज है। और अंतिम नाम है जॉर्ज स्क्रीमशॉ का, जिन्होंने लिस्ट ए क्रिकेट में चार पारी में चार विकेट निकालकर अपनी टीम को दिए थे। अब दोस्तों हम बात करते हैं आयरलैंड के बारे में। यहां तक की सारी चीजें क्लियर हैं तो लाइक और कमेंट कर दो, साथ ही Telegram को ज्वाइन कर लेना, कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाता है। आयरलैंड का भी दोस्तों वेनी रिकॉर्ड अभी नहीं है, तो पहले हम बात कर लेते हैं पॉल स्ट्रिलिंग के बारे में। इंग्लैंड के सामने एक लगभग डेढ़ सौ मार चुके हैं, एक सौ बयालीस मारा था लास्ट टाइम जब आमने सामने हुई थी। हालांकि ये खिलाड़ी हमेशा से मिस और हिट वाला प्लेयर है, इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। अब चूंकि इस मैदान के ऊपर हम स्टार्टिंग में स्विंग की उम्मीद कर रहे हैं तो फिर इनके स्कोर करने के चांसेस और कम हो जाते हैं। बस यही है कि अगर नॉन स्ट्राइक पर खड़े रह जाएं, स्टार्टिंग के ओवर अलग से निकलते चले जाएं तो एक अलग बात है, नहीं तो स्कोर करने के चांस अभी कम है। बत्तीस का एवरेज है ओडीआई क्रिकेट में, जो कि अच्छा नहीं मानूंगा मैं, क्योंकि तीस रन बना रहे हैं पचास ओवर के मैच में कोई ज़्यादा नहीं है, क्योंकि फिर अगर तीस रन बनाकर आउट होते हैं और फिर इसके बाद नंबर चार का प्लेयर आपको चालीस बना दे, छह नंबर का प्लेयर के पास भी मौका होता है कि तीस चालीस आराम से कर सकता है, तो इसीलिए बत्तीस का रिकॉर्ड गंदा है। वैसे दो पचास और दो शतक ये लगा चुके हैं अपने पिछले एक साल के कैरियर में, मतलब पिछले एक साल के रिकॉर्ड में। राइट आर्म मीडियम उन्नीस का एवरेज है। क्रेग ओवरटन और जॉर्ज स्क्रीमशॉ दो ऐसे गेंदबाज हैं जो कि इनको परेशान करेंगे। इसके बाद नंबर दो पर आपको मिलते हैं डिलाने, जिन्होंने इंग्लैंड के सामने तीन में चौंतीस किया है। पिछले तीन साल में अठारह पारी में अठारह का एवरेज है। पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं जिसमें तेरह पारी में सात विकेट इनके खाते में दर्ज है। लेग ब्रेक के सामने आठ का एवरेज, ऑर्थोडॉक्स के सामने आठ का एवरेज, लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने आठ का एवरेज। तो लेफ्ट आर्म मीडियम तो है ल्यूक वुड। अब जैसा मैंने आप लोगों से कहा था कि स्पिन को ज्यादा मदद नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसा बल्लेबाज है जिसको स्पिन खेलने में दिक्कत आती है वो विकेट फेंक कर जा सकता है। जैसे रेहान अहमद को यहां पर चांस है, अगर ये खिलाड़ी थोड़ा लंबा खेले तो इसका विकेट उन्हें मिल सकता है। फिर उसके बाद नंबर तीन पर आते हैं एंडी बेलब्रीन। एंडी बेलब्रीन ने सात पारी में एक सौ संतानवे किया है, जिसमें एक ही मैच में शतक है और पिछले दो सालों में इकतीस का एवरेज है, छह पचास और दो शतक इनके खाते में दर्ज है। अगर आप कंपेयर कर रहे हैं पॉल स्ट्रिलिंग और एंडी बेलब्रीन का, तो एंडी बेलब्रीन ज्यादा बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि ये कुछ ज्यादा मैचेस में आपको पचास बनाकर दे सकते हैं। और दोनों पारियों का रिकॉर्ड देखें तो पहले बैटिंग करते हुए ज्यादा बहुत ज्यादा अच्छा किया है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने दिक्कत है, राइट आर्म मीडियम के सामने भी बैटिंग एवरेज इनका बाईस का है। और क्रेग ओवरटन, जॉर्ज स्क्रीमशॉ और ब्रेडन कर्स इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद आता है नाम लॉर्कन टकर का। लॉर्कन टकर ने इंग्लैंड के सामने तीन में अट्ठाईस किया है और पिछले दो साल में इनका एवरेज है बाईस का। तो एवरेज के हिसाब से देखें तो रखने का फायदा तो बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन एक जो चीज है जो आपको थोड़ा ध्यान में रखना होगी वो ये कि इस मैदान के ऊपर हमने ये देखा है कि टॉप ऑर्डर थोड़ा जल्दी विकेट फेंक कर गया है पहले भी।
तो अगर पहले बैटिंग कर रही है आयरलैंड की टीम तो आप टॉप ऑर्डर को छोड़कर थोड़ा इन पर आ सकते हो। फिर ये कंडीशन बन सकती है कि ये आपको जो टॉप ऑर्डर से थोड़ा ज़्यादा स्कोर करके दे जाए। अगर टॉप ऑर्डर आपको 15 रन या 20 रन बनाकर दे रहा है तो हो सकता है कि आपको ये 30 या 35 करके दे जाए, तो ये ड्रीम टीम में जगह बना ले, बस इतनी सी वजह है। तो इसी वजह से आप इस कंडीशन में कि अगर सेकंड फर्स्ट इनिंग में टीम बैटिंग कर रही है तो ट्राई कर सकती हो। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने 18 का एवरेज है, ऑर्थोडॉक्स के सामने 14 का और फास्ट बॉलिंग के सामने एवरेज इनका 9 का है। ल्यूक वुड और ब्रेडन कैर्स इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद दोस्तों नाम है हैरी टेक्टर का। हैरी टेक्टर बढ़िया प्लेयर है और सात पचास ये कर चुके हैं, चार शतक ये लगा चुके हैं। इस टीम के सबसे बढ़िया प्लेयर में काउंट होते हैं। इंग्लैंड के तीन पारी में सत्तावन रन, इंग्लैंड के सामने तीन पारी में सत्तावन रन ये पहले कर चुके हैं। इसके बाद कर्टिस कैम्पर, इस खिलाड़ी को लेने का नुकसान नहीं होता है क्योंकि ये आपको 10 ओवर पूरे करके देता है एक तरफ से और दूसरी तरफ से आपको बैटिंग भी दे रहा है। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों मिलती है, तो इस खिलाड़ी को आप वाइस कैप्टन भी पिक कर सकते हो। 20 पारी में 16 विकेट है और 16 पारी में 26 का एवरेज बैटिंग एवरेज मेंटेन करते हैं। ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी इनको परेशान करती है, ऑफ ब्रेक गेंदबाजी भी इनको परेशान ज़्यादा करती है। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों यहाँ पे कर्टिस कैम्पर के बाद में आगे बढ़, हाँ जॉर्ज डॉकरेल। जॉर्ज डॉकरेल को दोस्तों अभी आप डिपेंड इनकी सिर्फ बैटिंग पर रहिएगा। वैसे ये गेंदबाजी करते हैं, सत्रह पारी चौदह विकेट है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पूरा मैच निकल जाता है, इनको गेंदबाजी करने का मौका नहीं मिलता। चूंकि यह है मैच वनडे, मतलब ओडीआई मैचेस हैं, ओडीआई में ऐसा शायद ना हो, टी ट्वेंटी में अधिकतर ऐसा होता है इनके साथ में। सत्रह पारी चौदह विकेट है और पच्चीस इनिंग में सैंतीस का एवरेज बैटिंग का है, चार बार पचास कर चुके हैं। राइट आर्म मीडियम के सामने इनको बैटिंग करने में दिक्कतें आती हैं और क्रेग ओवरटन और जॉर्ज स्क्रीमशो, इनको मत छोड़ना। क्रेग ओवरटन और जॉर्ज स्क्रीमशो दोनों में से एक को तो रखना ही रखना है, और फिर ब्रेडन कैर सॉरी। इसके बाद एंडी मैकब्रिन, एंडी मैकब्रिन आपको मिलते हैं और इन्होंने अभी रिसेंटली अच्छा परफॉर्मेंस किया था इंडिया के सामने। इंडिया के सामने इनकी गेंदबाजी बहुत अच्छी रही। उन्नीस पारी में बीस विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। पहले गेंदबाजी करते हैं तो ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेकंड इनिंग की गेंदबाजी में उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। Orthodox right arm fast bowling, right arm medium इनको ज़्यादा परेशान करता है। चूंकि बैटिंग पर हम इनकी बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करते, इनकी गेंदबाजी पर हम डिपेंड करते हैं, तो वो भी सिर्फ फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी। सेकंड इनिंग की गेंदबाजी आठ पारी चार विकेट आपको देखने मिलता है। इसके बाद मार्क अडायर हैं जिन्होंने बीस पारी में चौंतीस विकेट निकाले हैं। स्पेशल देखिए फर्स्ट इनिंग ग्यारह में बीस विकेट। जॉश लिटिल की बात करें तो इन्होंने चौबीस में अड़तीस विकेट निकाले हैं और इंग्लैंड के सामने तो रिकॉर्ड पुराना भी बहुत अच्छा है, लेकिन स्पेशल क्या है, फर्स्ट इनिंग चौदह में बाईस।
और अंतिम जो नाम है दोस्तों वो है क्रैग यंग का। इन्होंने तीन पारी छह विकेट किए हैं, बीस पारी में इकतीस विकेट इनके खाते में दर्ज है, स्पेशल फर्स्ट इनिंग। तो अगर आप लोगों को आयरलैंड के गेंदबाजों पर ट्रस्ट करना है या फिर टीम में रखना है तो अधिकतर जो गेंदबाज है वो फर्स्ट इनिंग वाले हैं। सेकंड इनिंग वाले गेंदबाज कौन है? जैसे आप चाहो तो नौ में चौदह इनके पास है, दस में सोलह इनके पास है। तो अगर सेकंड इनिंग में ट्राई करना है तो इन दोनों को ट्राई कर सकते हो या इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन के बारे में और साथ ही कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बारे में। तो जो रूट, सैम हैन, कर्टिस कैम्पर सबसे बढ़िया चॉइस में है। एंडी बेलब्रिन, ब्रेडन कैर्स और फिल सॉल्ट, इनको आप जीएल में लेकर चल सकते हो। लेकिन अगर Will Jack open करने आते हैं या फिर टॉप थ्री में उनका नाम आता है तो Will Jack और भी अच्छी चॉइस बनते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए, फिर आप उनको लेके चल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद तो यही है कि आप लोगों को ये सब चीज़ें पसंद आई होंगी, क्लियर हुआ होगा। अब दोस्तों अगर टीम के Playing 11 में कोई चेंज होता है या फिर अगर बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे होता है तो उसके जो अपडेट्स हैं और उसके अकॉर्डिंग जो टीम है वो मैं आपको Telegram पे शेयर कर दूंगा, तो वहां पर आप लोग रहिएगा मेरे साथ में। अब यहां पे देखें, फिल सॉल्ट है कप्तान, Root, Andy Balbirnie, Sam Hain, Delaney, Craig Overton, Curtis Campher, Will Jack, Luke Wood, Brydon Carse और क्रैग यंग को टीम में रखा हुआ है। कोई भी बदलाव करूंगा तो वो जो अपडेट्स है आपको Telegram पे मिल जाएंगे, वहां रहना। अभी जो टीम तैयार की ये पुराने रिकॉर्ड के बेसिस पर है, जो अभी रिकॉर्ड हमने देखे उस बेसिस पर है, लेकिन टॉस के हिसाब से टीम आपको Telegram पे मिलेगी। मिलता हूं आप लोगों से वहीं एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।